वाइए दोस्तों बात करेंगे 36 गर की आज की दिन भर की ताजा ख़बर ताजा अपडेट के बारे में तब वीडियो में लास्टर तक बने रहेंगे ताकि कोई भी खास ख़बर चुटने ना पाएं और आगे जानेंगे गरोना को लेकर भी एक बड़ी अपडेट है दोस्तों तो चलिए दोस्तों बिने टाइम वेस्ट के सभी ख़बरों को फटा पर देखते हैं तो आज है 7 जुलाई 2020 मंगलवार का दिन तो आज की पहली बड़ी ख़बर है दोस्तों तो अंगाई की मार थोंक में 40 का टमाटर ख़ीत कर 80 रुपे किलो में बेच रहे बिचोलिया 30 रुपे कमा रहें मुनाफ़ा। पहुँच रही थी लेकिन अनलाग के बाद सब्जी भी करता दूर के ब्लासपूर की मंडियों से सब्जिया मंगा रहे हैं इसमें बेंगलूरू का टमाटर सबसे महंगा हो गया है टमाटर जिले में दो भाव पर कहीं 50-60 कहीं 80 रुपय तक बिचा जा रहा है वैपारियों का कहना है कि जब तक नहीं फसन नहीं आ चाती तब तक किमते इसी बनी रहेंगी टमाटर ही नहीं बलकि हरी सब्जियों भी बजार में 2-3 गुना महंगी हो गई हैं इससे लोगों के बजट और किचन पर काफी असर हो रहा हैं बता दे कि कोरिया में सब्जियों की अवक मुख्य रूप से दूर के ब्लासपूर और सरगुजा के सिल्फिली मंडी से होती रही हैं इन दिनों सभी सब्जियों के भाव चड़े हुए हैं वैपारी सब्जियों के भाव बढ़ने का करन बाहर से ज़्यादा आवक और इस्थानिया सब्जियों की कम उपज होना बता रहा हैं एक पख़वारा पहले आलू 20 से 25 रुपे में बीक रहा था सरकार ने अब सभी जिलों में टूनेट मसीन इसाफित करने का फैसला लिया है अभी तक रायपूर और कुछ दिनों पहले ही ब्लासपूर और अम्बिकापूर में टूनेट मसीन से कोना जाच हुई है इन मसीनों से अब तक 834 सेंपल की जाच हुई है इस मसीन को इंडियन कांसिल फॉर मिडिकार रिसर्च ने आटी पी सी आर्टेस्ट के बराबर दरजा दिया है उधर स्वास समंत्री टी यसी हद्यों ने अपने आवास में स्वास से भाग के सभी आलापसरों की बैठकली सुतरों के मुताबिक दूसरों पर इस बात को लेकर नराज हुए कि दो मेहने बाद भी बिलासपूर, राजानगाओं और अभी तक आईटी पी सी आर्टेस्ट रसरों नहीं हो पाया है यहां भी हैं मसीने, तो अंबिकरपूर मेडिकल कालेज में चार, सिम्सभ इलासपूर में चार, दूर्गा में दो, राजानगाओं में दो, राजानगीर, कोर्भा, कोरिया, महासमून, बलोदा बाजार और धमतरी जिले में भी एकक मसीन है तो टूनेट की चार खास बाते हैं, तो टूनेट कम खर्च में इंस्टाल हो सकती हैं, बड़े सेटब की ज़रूरत नहीं, RT-PCR मसीन के लिए बड़े सेटब की ज़रूरत होती है तो टूनेट मसीन में एक साथ आट से दस सेंपल जाचे जा सकते हैं, और नतीजे 40-45 मिनट में आ जाते हैं, जबकि RT-PCR मसीन में एक साथ नबबे का टेस्ट 6 घंटे में पुरा होता है तो RT-PCR टेस्ट में एक टेस्ट का खर्चा 45-100 रूपय आता हैं, जबकि टूनेट से 1000-15-100 रूपय में बीच होता है तो साथ ही आगे अपडेट हैं दोस्तो, 36 घंट में होटल वार रेस्टोरेंट में संचलीट बार 12 जुलाई तक रहेंगे बंद, तो रायपूर कुना संक्रामन को देखती हुए एक बार राज्य की सभी रेस्टोरेंट होटल और सभी कलब में संचलीट बार को बंद करने क आधी 12 जुलाई तक के लिए बढ़ा दी गई हैं इस संबन में वानिजिकर अपकारी विभाग के अवर सच्यू मरिया नूस तिग्या ने रईवार को आदेश जारी कर दिया हैं पूरव में 5 जुलाई तक रेस्टोरेंट होटल बार और कलब को बंद रखने का आदेश दि के निर्देश तो इस सवधी को बढ़ा कर अब 12 जुलाई तक बंद रखने का आदेश दिये गए हैं राजे ससंद वारा सभी जिलक एलेक्टरों को इस आदेश का अकड़ाई से पलान करने के निर्देश दिये गए हैं तहां से आगे अपडेट हैं दंते और आमें प्रेस के लिए वहां पहुंचे तो प्रेसर बाम की चपेट में आ गए घटना कटे कल्यान थाना चेतर रखी हैं इसकी पूष्टी एसपी अभी से एक पल्लाव ने की हैं तो पांच-पांच किलों के तीन विस्फोटक बरामद तो कटे कल्यान चेतर के मारजूम इलाके में इनाम जवानों ने वहां लगे कैम धवस्तक कर दिये मौके से जवानों को पांच-पांच किलों के तीन आईएडी विस्फोटक और तीन पिट्टू बरामद हुए हैं चिकपाल रोड पर हुआ विस्फोट तो वहां से लटने के दावरान जवानों को कलेपाल छेतर में भी बरामत किया बदरूपो टाम सरेंडर नक्सली हैं और परमोशन के बाद टी आई बने हैं इसी भी चकली बड़ी खबर तो तो 36 अनलाक टू का सातवा दिन तो कुरोन ने रोकी हाई कोट में सुनवाई एक सब्ता के लिए बंद वैपार्यों ने इपास की अनिवारता ख खत्म किया जाए बैपारयों का कहिना है कि इसको लेकर केंदर सरकार ने पहले ही आदेश जारी कर दिये हैं इपास अनिवारता होने की चलते कारोबार प्रावित हो रहा हैं केट और शत्तिजगर चेंबर ने कहा कई राज्जों ने इपास की अनिवारता खत्म होने के यह इपास की वजह से अभी दूसरे राज्जों या जिलों से आने जाने वाले कारेवारियों को परसानी होती हैं कई जगों पर उन्हें रोका जाता हैं मुख्यमंंतिरी ने पतर मेंege कहा जीम संचलाकों को आर्थिक पहसानी तो वहिं दूसरी और मुख्यमंंतिरी बगे ने परदान मंतिर नरेंद्व मोदी को पतर लिखा हैं इसमें उन्हों ने जीम संचलान की सशता अनुमती देने का अगरह किया हैं मुख्यमंत्री ने कहा है लागडाउन में चरन बद रूप से छूट देते हुए आर्थिक कतिविध्या पुना प्राराम की जा रही है विभिन ने कतिविध्यों का एस ओपी के पालान की सर्त पर भारत सरकान ने अनुमति दी हैं लेकिन जीम संचालान की गोई नु आज हर किसी का मूर बदला हुआ हैं किसी न किसी तरह से आत्मनी भर भारत में अपना योगदान देना चाहते हैं लागडाउन में काफी समय मिला पढ़ाई के साथ और जदा रख्या बना पाई ये कहा जा सकते हैं कि लागडाउन मेरे कला में निखार लाया है उन्होंने क कहा हैं कि पहले मैं सिर्फ अपने रिस्तारों के लिए राख्या बनाया करती थी लेकिन लोगों की मांग को देखते हुए आज सभी के लिए राख्या बना रही हूं तो रितिका बीकाम सेकेंड येर की स्टुडेंट है वहाँ पढ़ाई के साथ ही कई रितिका ने बताया कि इन हैड में राख्यों के कीमत 40 रुपे से लेकर 150 रुपे तक हैं तो आगे ख़बर है दोस्तों देशी अब टिक टॉक की तरह चिंगारी ये पर केटर सको मिलेगा कमाई का मौका अपना म्यूजिक बना कर कमा सकते हैं पैसा फेमस कंपोजर्स के साथ होगा रिवन्नु सेरिंग तो नहीं दिल लेची नहीं एप टिक टॉक के बैन होने के बाद देशी एप चिंगारी भारतेओं की स्मार्ट अप्पोन में अपनी जगा बना रहा हैं साथ ही अपने फीचर्स को लगातार अपडेट भी कर रहा हैं टिक टॉक की तरह ही साथ व पर्मोट करेंगे तो कंपनी के फाउंडर और चीफ प्रोड़क्ट अफिसर सुमीद गोस ने मनी भासघर से बात चीन बताया कि देशी कंटेंट वो बनाने वालों के लिए चिंगारी पहले ही एक हाट इसपार्ट के रूप में उभरा हैं इसे देखते हुए हम इस प्रतिभासाली मुजिक कंपोजर सके अच्छी खासी रिज़ देगा इसका उदेश है कि हमारे देश की टेलेंट को परमोट किया जाए जल्द ही हम डांस और अन्य टेलेंट की जरी केटर्स को अपने प्लेट भार्म से कमाने का मौका देंगी हाला कि कंटेंड का खास ध्य मामले सामने आए हैं इनमें दो विदेशी मेडिकल चातर सहिंत पुलिस कर्मी और डांक्टर भी सामील हैं इसके बाद जिले में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 210 हो गई हैं जो की पूरे परदेश से करीब 33 फिज़ दी हैं इसमें आम लोगों के सांथ ही पुलिस कर्मी मेड मिली हैं स्वात साकेन्द्र के दो स्वात सकाया करताओं की रिपर्ट भी पॉलिटिव आया हैं जिले पर सहसन ने इसकी पूस्टी की हैं परदेश में अब तक करोन संख्यमन के 329 मामले मिल चुकी हैं वही अब एक्टी मरीजों के संख्या 727 हो गई हैं हाला कि इन में को एमसा से डिश्चार्ज कर दिया गया है ये तीन बच्चे हैं तो आगे खबर है दोस्तो सरकारी नाउख़ी एससी ने 283 पदो पर भरती के लिए जारी किया नोटिफिकेशन इस तारिक तक करे अवेदन तो भिलाई करमचारी आयोग एससी ने जुनियर हिंदी टांसलेटर जुनियर टांसलेटर और सिनियर हिंदी टांसलेटर भरती 2020 कर नोटिफिकेशन जारी किया है इसी के साथ ही इस भरती के लिए आउनलाई अवेदन की प्रक्रिया भी सुरू हो गई है इस भरती में फिलहाल 283 पद घुसित है इनमें सरवाधिक 275 पद केंद सरकार के मंत्रा सालेओं और विभागो में जुनियर टांसलेटर जुनियर हिंदी टांसलेटर के हैं जबकि 8 पाद सिनियर हिंदी टांसलेटर के हैं इस भरती के लिए आउनलाई ऑज़ीत पच्चिस जुलाई तक लिए जाएंगे. तो फरस्ट पेपर की आनला इन्यानी कम्पूटर अधारित परिक्षा 6 एक्टूबर 2020 को होगी इसमें पास होने वाले मेंस पेपर की पेपर की पेप्षा 31 जनुरी 2020 को होगी और निवतम आयू सीम 18 और अधिक्तम 30 वरसन अधारित की गई है